मैं Sadhvi Deva Thakur, director Deva India Foundation, आज विशेष रूप से इस वीडियो के माध्यम से पूरे देश विदेश के सभी सिखों को एक और हिंदुओं को एक संदेश देना चाहती हूँ। Sudhir suri का एक बयान आया, मैं नहीं जानती वो कौन है। उन्होंने कहा पूरे देश में 2% सिख हैं और जहां मिले मार देने चाहिए। इससे गंदा निंदनीय कोई शब्द नहीं हो सकता। उस मानसिकता के आदमी को मैं एक बात कहना चाहती हूं, Sadhvi Deva Thakur, director Deva India Foundation, के गुरु साहब नहीं होते तो हम सब भी ना होते। गुरुओं की कुर्बानी उन नन्हे बच्चों को दीवारों में चिन दिया गया था, कैसे कोई भूल सकता है। दूसरी बात, वो कहता है 2% सिख जहां दिखे वहां मार दो। सिखों ने अपने झंडे बुलंद किए हैं देश में, विदेश में, पूरे जहान में। तीसरी बात, सवा लाख से एक लड़ाऊं गुरु गोविंद सिंह नाम कहाऊं, कैसे कोई शब्द को भूल सकता है, कैसे कोई गुरु साहब की कुर्बानियों को भूल सकता है। तीसरी एक और बात, ये आज अगर कोई भगवा बचा है, कोई पगड़ी बची है, कोई सम्मान बचा है, वो सिखों की देन है। आज भी सिख अपना घर बेच सकते हैं, लेकिन किसी को भूखा नहीं जाने देते। आज भी कोई सिख अपने घर से किसी संत साधु को बिना दान दक्षिणा, बिना सेवा दिए नहीं जाने देते। आज मैं पूरी दुनिया में घूमती हूँ, लेकिन किसी भी, कोई भी सिख अगर मंदिर में आता है, चाहे वो 5 रुपए दान करके जाए, वो जरूर जाता है। हो सकता है एक हिंदू कई बार ना भी मत्था टेके, लेकिन सिख बिना मत्था टेके यहां से नहीं जाता। तो सिखों की कुर्बानियां कभी कोई नहीं भुला सकता। और जो गुरु साहब का सिखों का अपमान करेगा, उन शब्दों की हम घोर निंदा ही नहीं करते, बल्कि ऐसे इंसान को धर्म और धर्म में मानने वाले लोगों को उस इंसान की गैर, आ, नफरत करनी चाहिए और धर्म से निकालना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।